Hey everyone, this side doctor Mohsin Meena. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर जानेंगे जितने भी BMS की सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी Cutoff जानेंगे, क्या उनका Fees स्ट्रक्चर है और कितनी सीटें होती है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। आज की इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर डिटेल में देखने वाले हैं और लास्ट में मैं आपको ये बताऊंगा क्या एक्सपेक्टेड Cutoff रह सकता है इस साल का, ये भी हम इस वीडियो के अंदर यहाँ पर जानेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहली जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो BHU Varanasi है, जिसकी Fees 33,464 है। अगर मैं ऑल इंडिया कोटा की बात करूँ तो यहाँ पर 100% जो सीट्स होती है BHU की वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करती है और जो सीट्स है BHU में वो कितनी है, 75 सीट्स है यहाँ पर। फिर उसके बाद में अगर मैं NIA Jaipur की बात करूँ, वेल नोन फेमस कॉलेज है ये, 54,863 Fees है इसकी, 100% सीट्स यहाँ पर ऑल इंडिया कोटा के अंदर पार्टिसिपेट करती है और 113 सीट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलती है NIA Jaipur के अंदर। फिर उसके बाद में अभी एक दो साल पहले यहाँ पर AIIA Goa का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया था। पिछले साल ये ऑल इंडिया कोटा के अंदर इंक्लूड हुआ था, जिसका Fees 41,400 है। इसके अंदर ऑल इंडिया कोटा के अंदर 50% सीट्स इसकी पार्टिसिपेट करती है और जो सीट्स है ऑल इंडिया कोटा के अंदर वो इसकी 50 है और जो टोटल सीट्स है वो इसकी कितनी है, 100 सीट्स है यहाँ पर टोटल। तो और जो 50 सीट्स होती है वो स्टेट कोटा के अंदर रहती है, वो गोवा वाले स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व्ड है। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ पर बात करेंगे ITRA Jamnagar की। ये कॉलेज गुजरात में है, बहुत अच्छी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो Fees है बाकी की सेंट्रल यूनिवर्सिटी से सबसे कम है, तीन हज़ार दो सौ बावन रुपये। जो परसेंटेज है जो सीट का वो 100% है, यानी सारी की सारी सीटें जो हैं वो यहाँ पर ऑल इंडिया कोटा के अंदर पार्टिसिपेट करती है और जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है वो यहाँ पर 115 है। फिर उसके बाद में मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ Northern Institute of Ayurveda and Homeopathy Shillong Meghalaya. ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी आपको नॉर्थन ईस्टर्न जो स्टेट्स है वहाँ पर आपको देखने को मिलती है मेघालय के अंदर, बेसिकली शिलोंग के अंदर। और इसका जो Fees स्ट्रक्चर है वो है forty two thousand hundred rupees fees है इसकी। और जो परसेंटेज है ऑल इंडिया कोटा में सीट्स का वो 50% है। 31 सीट्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करती है ऑल इंडिया कोटा के अंदर। और अगर मैं टोटल नंबर ऑफ सीट्स की बात करूँ तो यहाँ पर 62 सीट्स है यहाँ पर BMS की। ये जो यूनिवर्सिटी है इसके अंदर BMS का भी कोर्स होता है और BHMS का भी कोर्स होता है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि क्या एक्सपेक्टेड Cutoff रह सकता है इस साल।
तो देखो एक्सपेक्टेड Cutoff जो है 2024 का वो क्या रहने वाला है BMS का, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का, वो हम यहाँ पर देखेंगे। तो देखो एक्सपेक्टेड Cutoff बताने से पहले मैं आपको कुछ बातें बता दूं। इस साल का जो नीट का पेपर था आप सभी बच्चे देकर आ गए हैं, आपको ये भी पता लग गया है आपके कितने मार्क्स हैं। बहुत सारे वीडियोस भी आपने देखे होंगे, बहुत सारी फैकल्टीज़ के, बहुत सारे कोचिंग्स के आपने वीडियो देखे होंगे होंगे जिसके अंदर आपको सीधा सीधा ये पता लग रहा होगा एज कंपेरिजन टू नीट 2023 और नीट 2024 जो Cutoff है नीट 2024 के अंदर वो इंक्रीज ही होने वाली है, क्योंकि ये जो नीट 2024 का पेपर था एज कंपैरिजन टू 2023 ईजी था और जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स थे वो भी ज़्यादा थे यहाँ पर। तो जो Cutoff है आप ये मानकर चलो यहाँ पर 10 से 15 नंबर यहाँ पर Cutoff इंक्रीज होने वाली है। अब क्या एक्यूरेट Cutoff रहने वाली है इसके बारे में मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा। तो प्रीवियस ईयर जो राउंड वन हुआ था डबल ए ट्रिपल सी का, उसकी Cutoff हम यहाँ पर देख लेते हैं और यही लगभग लगभग Cutoff रहेगी इस साल की। यहाँ पर आपको सबसे मेन प्रायोरिटी देनी है रैंक को, आपको रैंक ध्यान रखनी है कौन सी रैंक पर राउंड वन में जनरल कैटेगरी के अंदर बी एच यू अलॉट हुआ था। तो यहाँ पर देखो जनरल कैटेगरी थी उसके अंदर बी एच यू छह सौ दो मार्क्स पर मिला था राउंड वन के अंदर। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर 599 मार्क्स पर मिला था। ओबीसी कैटेगरी के अंदर 596 मार्क्स पर मिला था। एससी कैटेगरी के अंदर 459 मार्क्स पर मिला था। एसटी कैटेगरी के अंदर 418 मार्क्स पर मिला था। ये जो Cutoff है ये राउंड वन की Cutoff है, मैं पहले ही क्लियर कर दिया हूँ इस चीज़ को मतलब। तो यहाँ पर ये जो रैंक है, ये जो रैंक है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और इस पीडीएफ, ये जो पीडीएफ है ये मैं अपने Telegram Channel पर भी डाल दूंगा, आप वहाँ से जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारे Ayush and veterinary counselling guide course में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो वहाँ से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। Counselling से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम, जितने भी डाउट्स होते हैं वो हम आपके क्लियर करते हैं और आपको किसी Counsellor को हायर करने की ज़रूरत नहीं है। पूरी Counselling जो होती है वो आपकी Being Doctor टीम सेल्फ करवा देती है आपकी। और आपको जैसा कि पता है ही कि जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे से आप बी एच यू ले लो, NIA Jaipur ले लो, हर कॉलेज का बच्चा हमारी कोचिंग में पढ़ता है Being Doctor पर। और जिन भी बच्चों ने अभी तक हमारा Being Doctor ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो एक बार Being Doctor ऐप डाउनलोड करके BMS, BHMS वगैरह की क्लासेस वगैरह भी यहाँ पर देख सकते हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं NIA Jaipur की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो NIA Jaipur का मैंने यहाँ पर राउंड वन का Cutoff बताया है। जनरल कैटेगरी के अंदर 598 मार्क्स रहे थे, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर 592 मार्क्स रहे थे, ओबीसी कैटेगरी के अंदर 592 मार्क्स रहे थे, एससी कैटेगरी के अंदर 463 मार्क्स रहे थे, एसटी कैटेगरी के अंदर 434 मार्क्स रहे थे। ये भी जो Cutoff है राउंड वन की Cutoff है। अब और ये जो रैंक है ये आपको ध्यान रखनी है, जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा आपको यहाँ पर रैंक मैच करके देख लेनी है। आपकी अगर इसके आसपास रैंक आ रही है तो आपको NIA Jaipur मिलने के यहाँ पर चांसेस हैं। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ पर हमारी नेक्स्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी देख लेते हैं।
अब जो हमारी नेक्स्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वो है All India Institute of Ayurveda Goa. तो ये जो कॉलेज है ये अभी अभी खुला था, पिछले साल ही इसका पहला बैच गया है। ये जो Cutoff है राउंड वन की Cutoff है इसकी, आप यहाँ पर देख सकते हो जनरल कैटेगरी के अंदर 581 मार्क्स रहे थे, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर 575 मार्क्स रहे थे, ओबीसी कैटेगरी के अंदर भी 575 मार्क्स रहे थे, एससी कैटेगरी के अंदर भी 455 450 मार्क्स रहे थे, एसटी कैटेगरी के अंदर 393 मार्क्स रहे थे यहाँ पर राउंड वन के अंदर। तो हाँ, ये हमने यहाँ पर Cutoff देख ली AIIA गोवा की। फिर उसके बाद में अब हम यहाँ पर बात करेंगे ITRA जामनगर की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये ITRA जामनगर गुजरात का एक Cutoff है। यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल कैटेगरी के अंदर 587 मार्क्स पर अलॉटमेंट हुआ था, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर 581 मार्क्स पे, ओबीसी के अंदर 580 मार्क्स पे, एससी के अंदर 452 मार्क्स पर, एसटी कैटेगरी के अंदर 396 मार्क्स पर यहाँ पर अलॉटमेंट हुआ था राउंड वन के अंदर। वापस से मैं कह रहा हूँ ये रैंक आपको ध्यान रखनी है यहाँ पर। फिर उसके बाद में हमारा जो सबसे लास्ट सेंट्रल यूनिवर्सिटी है NIA शिलोंग मेघालय, उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो देखो इसका जो Cutoff है as comparison to other universities इसका कम जाता है। यहाँ पर आप देख भी सकते हो जनरल कैटेगरी के लिए 568 मार्क्स रहे थे, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर 558 मार्क्स रहे थे, ओबीसी कैटेगरी के अंदर 556 मार्क्स रहे थे, एससी कैटेगरी के अंदर 435 मार्क्स रहे थे और एसटी कैटेगरी के अंदर 382 मार्क्स रहे थे। तो यहाँ पर हमने देखा हमारी जो पांचों सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है बीएमएस की, उसकी हमने यहाँ पर Cutoff देखी। अब कौन से कॉलेज के अंदर कितना इंटरनल कोटा है, कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेने से कितना परसेंट बेनिफिट होता है, अगर आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे Ayush and veterinary counselling guide course में जाकर इनरोल कर सकते हैं। जितना भी जो इंफॉर्मेशनल डाटा है, जैसे कि कॉलेज का Fees कितना है, ये सब तो आपने देख लिया वीडियो के अंदर, लेकिन जो इंटरनल कोटा होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बारे में, अगर आपको वो चीज़ें जान जाननी है तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। Counselling से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज होगी या जितना भी आपका प्रॉब्लम वगैरह होगा वो हमारी टीम आपका सॉर्ट आउट करेगी। तो गाइस इसी तरीके की वीडियोस मैं आपके लिए लाते रहता हूँ। आई होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके की वीडियोस मैं आपके लिए आगे भी लाते रहा हूँ, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो थैंक यू दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।